हेलो दोस्तों, welcome to bihar civil gyan। मैं हूं आलोक सिंह और आज है 30 अगस्त 2020। आज का dainikjagran newspaper analysis हम करेंगे। तो देखिए, डेली तौर पे मैं dainikjagran newspaper जो है उसको पूरा का कंप्लीट एनालिसिस देता हूं आपको। तो आपका जो भी आने वाला exam है, bpsc prelims हो, मेंस हो या फिर इंटरव्यू, इन सब के लिए आपको ये बेनिफिशियल होगा ये जो एनालिसिस है डेली। तो इसको आप डेली फॉलो किया करें, ठीक है। आप जब exam में बैठोगे तभी आपको ये समझ में आएगा इसका क्या इम्पोर्टेंस था, क्योंकि आपको पता है एक वाइड तरीके से इसको कवर किया जाता है और मात्र आपके पूरे दिन का 30 मिनट इस ये वीडियो लेता है। 30 से कभी-कभी 35 मिनट जाता है, नहीं तो mostly average on an average ये 30 मिनट का वीडियो होता है। तो अगर आप पूरे दिन में अगर आप अपना 30 मिनट इस वीडियो को देखने में खर्च करते हो डेली, तो आप इससे पाओगे आपका ये 30 मिनट आपको आपके exam में काफ़ी बेनिफिट आपको पहुंचा रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ को समझिए। और एक अनाउंसमेंट मैं करता रहूँ चलूँ कि जो एडिटोरियल था, जो हमने एडिटोरियल शुरू करा था कल से, वो एडिटोरियल एक्चुअली में मैं इस वीडियो के साथ में ही लाऊंगा लास्ट के 15 मिनट में, लेकिन ये, अ, 1 सितंबर से शुरू करूंगा, ठीक है। अब ये 1 सितंबर से शुरू होगा और लास्ट के 15 मिनट ये होगा, यानी कि ये जो वीडियो होगा ये 30 मिनट का होगा और लास्ट के 15 मिनट, उम, जो एडिटोरियल हो जाएगा, यानी कि लगभग 45 मिनट का ये वीडियो डेली का हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि देखिए क्या है कि डेली जो है एडिटोरियल डेली हमारे exam पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट होता नहीं है। कभी, उम, जिस दिन इम्पोर्टेंट होता है, जो एडिटोरियल इम्पोर्टेंट होता है उसको मैं इसमें कवर करूंगा, और जिस दिन मैंने देखूंगा कि जो एडिटोरियल है वो बिल्कुल ही हमारे exam पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट नहीं है तो उस दिन वो कवर नहीं करूंगा। जैसे आज का ही ले लो, 30 अगस्त 2020 का एडिटोरियल ले लो, इसमें सिर्फ राहुल गांधी और कांग्रेस की का की बात करी गई है कि राहुल गांधी कैसे अपने जो उनको लीडरशिप यानी कि उनकी नेतृत्व की क्षमता जो ख़राब है उसके कारण कांग्रेस कैसे पतन को जा रही है, कांग्रेस कैसे डिक्लाइन हो रही है, कांग्रेस इसका सब कुछ ख़राब चल रहा है, ठीक है। तो इसी पे पूरा एडिटोरियल है। तो ये चीज़ें अब तो आपको खुद मालूम है क्यों ये सारा कुछ हो रहा है, ठीक है। तो इन सारी टॉपिक्स जो है ये हमें नहीं लगता कि exam पर्सपेक्टिव से हमारे इम्पोर्टेंट हैं, तो इसलिए ही इस तरह का मैंने डिसीज़न लिया है कि इसके लास्ट में ही हम 15 मिनट डिस्कस करेंगे जो एडिटोरियल, और जिस दिन इम्पोर्टेंट होगा सिर्फ उसी दिन का एडिटोरियल आएगा, ठीक है। बाकी दिन ये जो डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस है ये करेगा। यानी कि अब आप समझ सकते हो कि पूरा न्यूज़ यानी dainikjagran newspaper का कंप्लीट एनालिसिस आपको यहाँ पे मिलेगा, यानी कि कंप्लीट डिस्कशन हम यहाँ पे करेंगे इसमें, ठीक है। तो काफ़ी ये बेनिफिशियल सीरीज हमने शुरू किया है, ठीक है।
और देखिए ये अनाउंसमेंट भी सुन लीजिए, अब तक 10 लोगों ने ज्वाइन कर लिया है इसको, ठीक है। ये bihar current affairs 2020 पूरा कंप्लीट वीकली और मंथली भी आपको, मतलब सितंबर के महीने से आपको वीकली भी आने लगेगा, लेकिन अभी मंथली जो वीडियो है वो सारे आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। और जो अब तक का जितना पीडीएफ है वो सब कुछ मिलने वाला है, ठीक है। तो इन 10 लोगों को मिल गया है, इनमें से यानी कि इन, इन 10 लोगों में से कुछ लोगों को मिला है और कुछ लोग जिन्होंने मैसेज नहीं मुझे किया है वो उन लोगों ने से वो नहीं मिला है। तो मैं अभी भी कह रहा हूँ कि जो लोग मैसेज यानी कि मैसेज अभी तक नहीं किए हैं, ज्वाइन करने के बाद भी मैसेज हमने हमें नहीं किया है, वो लोग मैसेज करिए हमें इंस्टाग्राम पे, हम इंस्टाग्राम पे एक्टिव रहते हैं तो इंस्टाग्राम पे कीजिए, या फिर, फिर आप हमें फेसबुक पे कर सकते हैं। तो फेसबुक पे थोड़ा सा लेट मिलेगा आपको रिप्लाई, लेकिन फेसबुक पे भी आप कर, अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हैं तो फेसबुक पे कर सकते हैं, अदरवाइज़ इंस्टाग्राम पे ज़रूर कीजिए, ठीक है। बहुत कम है, एक सिर्फ आप सपोर्ट कर रहे हैं 119 रुपया से, वो भी पूरे मंथ के लिए, ठीक है। तो एक अच्छा है आपका जो bihar current affairs है उसमें आपको मैं स्ट्रॉन्ग कर दूंगा, ये आपकी हम गारंटी दे रहे हैं। तो bihar current affairs के लिए ये कोर्स है, तो इसको ज्वाइन कीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है, तो आप सभी को बेनिफिट होगा ये। चलिए, तो आज का हमारा पहला आर्टिकल है अनलॉक, अनलॉक 4 की प्रक्रिया चालू हो गई है और इसमें कुछ चीज़ें, बहुत सारी चीज़ों पर फ्लेक्सिबिलिटी मिली है, जैसे सियासी धार्मिक आयोजनों को सशर्त, यानी कि उसमें जो शर्त है, जो चीज़ें लागू करनी है वो उसके साथ अनुमति मिल गई है। बहुत सारी चीज़ों पे खुली है, जैसे सभी राज्य अपनी मर्जी से नहीं लगा सकेंगे लॉकडाउन, तो अब कोई भी राज्य अपनी मर्जी से लॉकडाउन तो लगा नहीं सकेगा। अगर कोई स्थानीय स्तर पर लॉकडाउन के लिए केंद्र, केंद्र से परमिशन लेना होगा। अगर कोई अब कहीं रीजनल क्षेत्र में लगाना चाहता है लॉकडाउन तो उसको केंद्र से परमिशन लेना लेना पड़ेगा, ये प्रावधान आ गया है अनलॉक 4 में, ठीक है। इसमें अब देखिए 9वीं से 12वीं कक्षा की पढ़ाई भी अब शुरू हो गई, वो उनके गार्जियन से अति परमिशन लेने के बाद ये कराई गई जाएगी। तो ये सब प्रावधान जो है अनलॉक 4 में अब शुरू हो रहे हैं धीरे धीरे। और जो पोस्ट ग्रेजुएट के छात्रों के लिए आईआईटी और आईआईएम जैसे तकनीक व प्रबंध प्रबंधन से जुड़े पेशेवर शिक्षण संस्थान तथा पीएचडी जैसे शोध कार्यों से जुड़े उच्च शिक्षण संस्थान खुल सकेंगे। तो इन सबको खुलेगी, धीरे धीरे सब खुलने वाली है। और 7 तारीख से जो है मेट्रो चलना शुरू हो जाएगा और, और बीस एक, बीस या 21 सितंबर से लगभग ये सारे कुछ चीज़ें शुरू होने की आशंका सब कुछ जताई जा रही है, ठीक है। तो ये चीज़ें हो रही है, आ, सारा अब अनलॉक में आ गया, बहुत अब फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा मिल गई है। तो यही है यहाँ पे अनलॉक 4 की बातें करी गई है।
नेक्स्ट आर्टिकल देखिए, सीएम ने किया गंगा उद्भव योजना के प्रथम चरण का स्थल निरीक्षण। तो देखिए, नीतीश, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शनिवार को गंगा उद्भव योजना के प्रथम फेज का स्थल निरीक्षण किया है। गंगा उद्भव योजना क्या है, तो इसमें बेसिकली क्या है कि जो जहाँ मतलब जिस ज़िले में जिस जगह पे पानी की समस्या है, पानी का प्रॉब्लम है, वहाँ पे वहाँ पे प्रॉब्लम, उस पानी के प्रॉब्लम को ख़त्म करना इस गंगा उद्धव उद्भव योजना का। ये उद्धव नहीं है, उद्भव है एक्चुअली में, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, उद सॉरी उद्भव उद्भव योजना जो है, यहाँ पे जो है ऐसे लिख सकते हैं उद्भव योजना, ठीक है। तो गंगा उद्भव योजना है और इसमें वही करना है। तो गया में भी ये किया गया है, गया में मेनली ये शुरुआत किया गया था इस गंगा उद्भव योजना में को। तो Gaya Ganga water lift project phase one के स्कीमेटिक डायग्राम के माध्यम से मुख्यमंत्री को प्रोजेक्ट के बारे में जानकारी दी गई। तो इसकी ही जो नीतीश कुमार जी हैं निरीक्षण कर रहे हैं। अब देखिए क्या है कि जो ये यानी कि अभी प्रेजेंट में जो रूलिंग गवर्नमेंट है हमारी, जो बीजेपी बीजेपी गवर्नमेंट है, ये पूरा देश को यूनाइट करने के लिए बहुत सारे प्रयास कर रहे हैं कि ताकि हम पूरे देश को एक यूनाइट चीज़ें कर सकें। जैसे इन्होंने पहले क्या किया, टैक्स को एक कर दिया, यानी कि सबके लिए जीएसटी ला दिया, ठीक है, एक एक तरह का टैक्स ला दिया, वो चाहे आप दिल्ली रहो, मुंबई रहो, कोलकाता रहो, सब सब तरह के लिए एक तरह का टैक्स ला दिया। फिर इन्होंने one one nation one one ration का किया कि आप कहीं से भी राशन ले सकते हैं, ठीक है, जिनका राशन कार्ड बनता है वो कहीं से भी अपना रा, राशन कार्ड लेते हैं, वन नेशन वन राशन पे। फिर इन्होंने one world one one sun और वन ग्रिड पे भी काम करना शुरू कर दिया है, यानी कि एक दुनिया है, एक सूर्य है और एक ग्रिड बनाया जाएगा। उसका वो उसका जो कॉन्सेप्ट था कि पूरे पूरे देश में अगर जैसे ये पृथ्वी है तो क्योंकि आ, आ, आधी पृथ्वी को एक बार सूर्य का प्रकाश मिलता है और आधी अंधेरे में रहती है, तो क्या किया जाएगा। और वैसे तो आपको पता है कि सन हमेशा उगा हुआ रहता है, लेकिन वो क्यों हमें नहीं दिखता है, क्योंकि पृथ्वी घूमती रहती है। तो जब जब पृथ्वी यानी कि इसके चारों तरफ जो रिवॉल्व करते करते जब पृथ्वी इस तरफ का आता, आता है, इस तरह का पोर्शन, तो इधर लाइट आ जाता है और इधर अंधेरा हो जाता है। फिर जब ये घूम के जाती है तो इधर वाला फिर लाइट आ जाएगा, ये लाइट इधर इधर आ जाएगा और इधर इधर अंधेरा हो जाएगा। तो इसमें यही कॉन्सेप्ट रखा गया था कि ये जो कॉन्सेप्ट है उसी का यूज करके हम एक ऐसा ग्रिड बनाएंगे कि जो जहाँ पे अंधेरा होगा, जहाँ पे रात हो जाएगी, वहाँ वाले लोग जो हैं, जहाँ पे सूर्य होगा वहाँ से बिजली का कनेक्शन ले ले ले, ले रहेंगे, ठीक है। यानी कि पूरी दुनिया को एक ग्रिड से जोड़ दिया जाएगा। इधर अगर अंधेरा हुआ तो इधर से यहाँ पे सौर ऊर्जा से काम चलेगा, फिर अगर इधर अंधेरा हुआ तो यहाँ से फिर सौर ऊर्जा से काम चलेगा, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट था वो वन वर्ल्ड वन सन और वन ग्रिड का। तो इस तरह से हर चीज़ को एक राष्ट्रव्यापी यानी कि यूनाइट करने की बात इस करंट गवर्नमेंट की करी जा रही है चीज़ें। तो उसी में एक और चीज़ें लाने की कोशिश की जा रही है कि एक ही मतदाता सूची से पूरे देश में चुनाव कराने की तैयारी हो, यानी कि वन वोटर आईडी कह सकते हैं, वन वोटर वोटर आईडी और मतलब पूरे पूरे देश में एक ही वोटर आईडी से इलेक्शन हो। अब कहो कि वो तो ऐसे ही होता है, नहीं ऐसा नहीं होता है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जो पंचायत है वो अलग तरह अलग तरीके से अपना वोटर आईडी बनवा ले बनाता है, या फिर वो उसका प्रावधान एक्चुअली में दिया गया। जैसे संविधान में राज्यों के पंचायत एवं निकाय का जो चुनाव है उसके लिए अपने नियम बनाने का अधिकार है उन्हें उन्हें वो राइट है, तो वो अपना नियम बनाते हैं। फिर इन्हीं उन्हें यह भी अधिकार है कि वे अपने स्तर पर मतदाता सूची तैयार करें और अपना वो जो वोटर लिस्ट वो अपने से तैयार कर सकते हैं, उनको ये अधिकार दिया गया है पंचायत को, ठीक है। या विधा विधानसभा चुनाव के लिए तैयारियां तैयार चुनाव आयोग की जो मतदाता सूची है उसका प्रयोग कर सकते हैं, या फिर जो विधानसभा का जो वोटर लिस्ट बनाया गया है उसके लिए प्रयोग कर सकते हैं। मतलब कि जो पंचायत है वो बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट है, आज़ाद है, वो इस सारे नियमों पे वो अपना कर सकता है। लेकिन इसमें यही हो रहा है कि जिससे क्या होता है कि एक रूप एक रूपता भी आएगी और ख़र्च भी कम होगा। इससे अगर एक ही वोट रहेगा, एक ही अति रहेगा तो जैसे कि सरकार लोकसभा इलेक्शन में और न्यायाधीश निकायों के लिए एक ही मतदाता सूची की संभावना तलाश रही है, जिससे अब सरकार विचार कर रही है कि क्या इन तीनों तरह के चुनाव के लिए एक ही मतदाता सूची हो सकती है। राज्यों को केंद्रीय मतदाता सूची को ही अपनाने के लिए राजी किया जा सकता है। तो इस तरह का बिल लाया जाएगा, पहले इसको पास होगा, ठीक है। तो इस पे अभी बात चल रही है। और यहाँ पे होती है कि यह होती है दिक्कत। एक अधिकारी ने कहा कि अलग-अलग मतदाता सूची होने के कारण एक ही काम पर दोहरा खर्च होता है। यह मतदाताओं के लिए भी अच्छा होगा क्योंकि मतदाता सूचियों में कोई विसंगति नहीं रहेगी। कई बार ऐसा देखने में आता है कि किसी व्यक्ति एक मतदाता सूची में नाम होने के बाद भी दूसरी सूची में नाम नहीं होता। अब उसका जो है विधानसभा के वोटर लिस्ट में है नाम, और जो पंचायत का जो इलेक्शन हो रहा है उसका वोटर लिस्ट में नाम ही नहीं है। तो इस तरह का चीज़ें भी हो जाती है। इसलिए एक अगर वोटर लिस्ट होगा तो सारे कुछ अच्छा से हो पाएगा।
चुनाव आयोग, विधि आयोग, कानूनी मामलों पर संसद की अस्थायी समिति और कार्मिक मंत्रालय पहले भी कई मौक़ों पर एक मतदाता सूची की, और ये पहली बार नहीं है कि इस चीज़, इस तरह का कोई चीज़ें लाया जा रहा है। पहले भी लाया जाने की कोशिश करी गई थी लेकिन लोगों ने रिजेक्ट कर दिया था। नवंबर नवंबर 1999 की बात है, आयोग ने सरकार को कहा था, यानी कि इलेक्शन कमीशन ने कहा था सरकार को कि अलग-अलग मतदाता सूचियों से मतदाताओं के भी भ्रम की स्थिति बनती है। कई बार एक सूची में नाम होने पर भी दूसरी में नहीं होती है। वहीं एक ही काम के लिए दो बार आवेदन करना पड़ता है और पूरा खर्च भी दोगुना हो जाता है। तो ये सारे चीज़ों का प्रॉब्लम आता है, इसलिए कहा जा रहा है कि अगर एक ही वोटर लिस्ट होगा, एक ही वोटर लिस्ट होगा जिससे कि काफ़ी अच्छा होगा सारे तीनों के तीनों इलेक्शन में। नेक्स्ट आर्टिकल है, रिलायंस ने खरीदी फ्यूचर ग्रुप की हिस्सेदारी। तो देखिए, रिलायंस जो है उसने फ्यूचर ग्रुप कंपनी है उसका हिस्सेदारी खरीद लिया है, ये हमें याद रखना है। किसका हिस्सेदारी? तो फ्यूचर ग्रुप का। फ्यूचर ग्रुप के अधिकांश कारोबार का मुकेश अंबानी नियंत्रित Reliance Industries Limited, Reliance Industry Limited यानी कि रिल ने अधि अधिग्रहण कर लिया है। दोनों कंपनियों के बीच महीनों से हो रहा रही इस बातचीत की को शनिवार को अंतिम रूप दे दिया गया। अब रिलायंस रिटेल वेंचर्स लिमिटेड ने ये किया है, ठीक है। रिलायंस के अंदर भी एक इसका जो ब्रांच है वो है रिलायंस रिलायंस रिटेल वेंचर्स लिमिटेड, ठीक है। तो इसने ही इसका जो है एक्वायर्ड किया है किसको? तो फ्यूचर ग्रुप को। फ्यूचर ग्रुप को एक्वायर्ड किया है कितने में? चौबीस हज़ार दो सौ तेरह करोड़ में। चौबीस हज़ार दो सौ तेरह करोड़ में इसको एक्वायर्ड किया गया है। और फ्यूचर ग्रुप के लगभग सत्रह सौ रिटेल स्टोर मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि रिलायंस ने फ्यूचर ग्रुप का हिस्सेदारी खरीदा है, शेयर खरीद लिया है। यहाँ पे देखिए, ऐप से किसान घर में मंडी की आ, मंडी की दस्तक। तो यहाँ पे एक ऐप का नाम रखना है, इस ऐप का जो नाम है जिला। जी हाँ, इसका इस ऐप का नाम है जिला ऐप। इस जिला ऐप बनाया गया है किसानों के लिए बनाया है, आईआईटी पटना ने इसको बनाया है। कौन? आईआईटी पटना। आईआईटी पटना ने इस जिला ऐप को बनाया है और इससे किसान जो है अपना जो भी उनके फल सब्जी जो भी हैं वो यहाँ पे रजिस्टर करा सकते हैं और जो भी होलसेल से जो ख़रीदना है या किसी को इंडिविजुअल भी ख़रीदना है तो इस ऐप पर जाके ऑर्डर कर सकता है और उन्हें वहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। तो किसानों के लिए ये ऐप डेवलप किया है आईआईटी पटना ने।
अब आइए देखते हैं आज का सबसे इम्पोर्टेंट आर्टिकल। वह पहली बार ऑनलाइन कार्यक्रम में बने खेल रत्न। तो खेल रत्न पहली बार ऑनलाइन दिया गया है क्योंकि कोरोना वायरस के कारण, ठीक है। तो जैसे कि आपको पता है, हम पहले ही से बोल रहे थे 29 अगस्त को मेजर ध्यानचंद का जो है जन्मदिन होता है, उस दिन हम मनाते हैं national sports day. Major Dhyanchand कौन थे? वो थे हॉकी के खिलाड़ी, जिन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता था, क्योंकि उन्होंने लगातार तीन ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल लाए थे भारत के लिए। और, और देखिए, जो मेजर ध्यानचंद थे उस वक्त के खिलाड़ी थे जब हॉकी पे भारत का प्रभुत्व था, एक मोनोपोली था। अगर हॉकी टीम अगर उतर गई किसी ओलंपिक में तो वहाँ के सारे खिलाड़ी डर जाते थे कि अब तो ये भारत ही जीत कर ले जाएगा, ठीक है। इस तरह का कुछ दबदबा था। तो उन्हीं के डे पे हम मनाते हैं खेल दिवस। और यहाँ पे जो भी खिलाड़ी अच्छे काम करते हैं, एक्सीलेंट उत्कृष्ट वर्क करते हैं, उनको जो है पुरस्कार दिया जाता है, अवार्ड दिया जाता है। बहुत वेरियस तरीके के अवार्ड होते हैं। तो आज उन, उन लिस्ट को आज हम जानेंगे और देखेंगे। तो पहले तो आपको जानना है, सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है भारतीय सीमित ओवरों की क्रिकेट टीम के उप कप्तान रोहित शर्मा, भारतीय हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल, टेबल टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा और महिला पहलवान विनेश फोगाट और पैरा एथलेटिक मरियप्पन थंगावेलु खेल रत्न। इन, इन पाँच लोगों को क्या मिला है? खेल रत्न। याद रखना है, पाँच लोगों को खेल रत्न दिया गया है। और इस बार क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लोग, ये है मनिका बत्रा और ये थंगावेलु हैं, मरियप्पन थंगावेलु, ठीक है। तो इन लोगों ने यहाँ पे प्राइज़ दे रहे हैं एक्चुअली में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू। और एक और लोग को देखिए, एक एथलेटिक्स की बात करिए, एक एथलेटिक्स थे जिनका नाम था पुरुषोत्तम। वो जब इस खेल का उन, उन्हें मतलब कि अवार्ड मिलने का जब उन्हें अनाउंस हुआ तो वो ज़िंदा थे, बट शुक्रवार को उनकी मौत हो गई है, ठीक है। यानी कि देखिए किस्मत क्या मतलब रुक लाता है कि जो अवार्ड लेने से पहले अनाउंसमेंट तो उन्होंने सुन लिया, लेकिन जब जो अवार्ड जब लेना था तो इन उससे पहले ही इनकी निधन हो गई। तो अभी हाल ही में किनका निधन हुआ ध्यान रखना है, पुरुषोत्तम का। वो किससे जुड़े थे? एथलेटिक्स से जुड़े खिलाड़ी थे। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इस साल जो है सबसे ज़्यादा यानी कि चौहत्तर लोगों को राष्ट्रीय खेल पुरस्कार दिया गया। कितना? Seventy four.
जिसमें जिसमें पाँच लोगों को तो आपको पता ही है खेल रत्न दिया दिया गया और सत्ताईस, इसमें से सत्ताईस लोग जो हैं उन्हें अर्जुन अवार्ड दिया गया है। क्या है? अर्जुन अवार्ड, ये भी ध्यान रखिएगा। और इस बार जो खे, खेल मंत्री ने कुछ कुछ चीज़ें बढ़ा दी है, प्राइज़ का जो अवार्ड था यानी कि पैसा जो देना था उसमें साढ़े सात लाख से पच्चीस लाख कर दिया है। फिर अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार लाइफ टाइम पाने वाले को पाँच लाख से पंद्रह लाख कर दिया है। तो इस बार पुरस्कार का जो प्राइज़ भी है वो बढ़ गया है। और यहाँ पे एक कंट्रोवर्सी भी क्रिएट हुआ, वो भी देख लेते हैं। एक पर्वत पर्वतारोही हैं नरेंद्र यादव, उनको पुरस्कार मिलने से मना कर दिया गया क्योंकि ये कंट्रोवर्सी में आ गए। और वो जो पर्वतारोही है उनको बोला गया कि पहले इनको जांच किया जाएगा उसके बाद में ये किया गया, क्योंकि कहा जाता है कि ये जो पर्वतारोही हैं 2016 में इन्होंने माउंट एवरेस्ट पे चढ़ाई करी थी, ठीक है, चढ़ाई करी थी। लेकिन काफ़ी लोग क्या कहते हैं कि ये जो पर्वतारोही हैं जिनका नाम है नरेंद्र यादव, इन्होंने 2016 में चढ़ने की कोशिश तो करी थी, लेकिन इनका क्या है कि आधा दौर पे ही ये जाकर इनका तबीयत ख़राब हो गया था, इसलिए ये लौट आए थे। तो इस तरह का कंट्रोवर्सी है। लेकिन इनके फादर जो हैं वो बोल रहे हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, लोग सिर्फ इल्ज़ाम लगा रहे हैं मेरे बेटे पे। तो ये कंट्रोवर्सी यहाँ पर क्रिएट हो गई। तो गवर्नमेंट ने बोली है कि इसको पहले जांच किया जाएगा, इसको प्रॉपर, उसके बाद में इन्हें प्राइज़ दिया जाएगा। तो ये याद रखना कि नरेंद्र देव को प्राइज़ नहीं मिला है और इनको मिलने वाला था तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार, ठीक है, ये ध्यान रखिए। अब जान लेते हैं हम इसका जो है, और यहाँ पर देखिए हमारे जो खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू, ये मेजर ध्यानचंद की जो प्रतिमा है उस पर फूल चढ़ा रहे हैं। और ये मेजर ध्यानचंद का कहाँ पे है, तो नई दिल्ली में जो राष्ट्रीय स्टेडियम है वहाँ पे ध्यानचंद का को फूल चढ़ा रहे हैं किरण रिजिजू। अब आइए आज, क्योंकि अब उनतीस तारीख को कंप्लीट जो है, उनतीस तारीख को सब सबको प्राइज़ मिल चुका है, तो आज है तीस तारीख, तो आज हम इसका कंप्लीट लिस्ट जान लेते हैं कौन कौन लोग हैं। बहुत ज़्यादा याद नहीं रखना है, लेकिन एक सरसरी निगाहों से हमें ध्यान रखना है, और जिसको याद रखना है वो मैं बता दूंगा कि क्या क्या आपको याद रखना है एक्चुअली में। देखिए राजीव गांधी जो खेल रत्न है, इसको तो आपको याद रखना है कि पांच लोगों को मिला है खेल रत्न, और किन्हें किन्हें मिला है ये सबसे, यानी कि ये वाला जो पार्ट है ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है, आपके exam में बिल्कुल दे सकता है। तो यहाँ से आपको याद रखना है रोहित शर्मा को राजीव गांधी खेल रत्न मिला है, जो कि क्रिकेट के से संबंधित है, क्रिकेट खिलाड़ी हैं, ये तो आपको याद ही होगा। मरियप्पन थंगावेलू का याद रखना है, ये पैरा एथलीट हैं। क्या है? पैरा एथलीट है मरियप्पन थंगावेलू, इन्हें भी राजीव गांधी खेल रत्न मिला है। फिर मनिका बत्रा है, ये टे, टेबल टेनिस हैं। फिर विनेश फोगाट है, ये कुश्ती से रिलेटेड है, इनको भी खेल रत्न पुरस्कार मिला, यानी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है। फिर रानी रामपाल है जो हॉकी टीम के कैप्टन हैं, उन्हें भी राजीव गांधी खेल रत्न मिला है। यानी कि इन पांच लोगों को राहुल जी राजीव गांधी खेल रत्न प्राप्त हुआ है। ये एकदम से आपको कंठस्थ याद रखनी है। आगे देखिए, द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है लाइफ टाइम कैटेगरी में ये कोच को मिलता है, जो सिखाते हैं ट्रेनर को। तो धर्मेंद्र तिवारी को मिला है, पुरुषोत्तम राय को मिला है, शिव सिंह को मिला है, रमेश पठानिया, कृष्ण कुमार हुड्डा, विजय बालबंद्र, मुनीष पै और नरेश नरेश कुमार को मिला है। नरेश देखिए टेनिस के हैं ये, और ओम प्रकाश दहिया कुश्ती से हैं। तो इन सबको द्रोणाचार्य पुरस्कार किस कैटेगरी में? तो लाइफ टाइम कैटेगरी में मिला है। द्रोणाचार्य पुरस्कार दो तरह का, एक लाइफ टाइम कैटेगरी में और एक रेगुलर कैटेगरी में। तो द्रोणाचार्य पुरस्कार का लाइफ टाइम कैटेगरी हमने आपको बताया। अब देखिए इसके जो है रेगुलर कैटेगरी, जूड फेलिक्स को मिला है हॉकी के लिए, योगेश मालवीय को मलखम के लिए, जसपाल राणा, कुलदीप कुमार, गौरव खन्ना, इन सभी लोगों को द्रोणाचार्य पुरस्कार रेगुलर कैटेगरी में प्राप्त हुए हैं। अर्जुन पुरस्कार का भी याद रखिए, अर्जुन पुरस्कार से वैसे बहुत सारे लोगों को अर्जुन पुरस्कार मिला है। जैसे अतानु दास को मिला है तीरंदाजी के लिए, दूती चंद याद रखिएगा, इसको अर्जुन पुरस्कार मिला। तो ये नाम जो मैं बताऊंगा उसको बिल्कुल याद रखिएगा। तो दूती चंद बिल्कुल याद रखिएगा, अर्जुन पुरस्कार मिला है। और सात्विक साईराज को मिला है, रेकिडा रेड्डी हैं जो चिराग चिराग शेट्टी को मिला है, विशेष मृगुवेन मृगवंशी को मिला है, मनीष कौशिक, लवा लवलीना बोरगोहेन, ईशान ईशांत शर्मा को भी मिला है, दीप्ति शर्मा को मिला है, अजय आनंद सनो, इन सब लोगों को क्या है कि अर्जुन पुरस्कार मिला। तो अर्जुन पुरस्कार पाने वाले काफ़ी सारे हैं। और फिर देखिए ध्यानचंद पुरस्कार मिला है अब कुलदीप सिंह भुल्लर को, सिंह चिलिप्स को, प्रदीप गंधे, तृप्ति मुरमुंडे और उन उषा लखी सिंह। ठीक है, तो इसको आप पॉज करके आप देख सकते हो पूरा बढ़िया से। यहाँ पर लास्ट लास्ट में बता देता हूँ, इम्पोर्टेंट है। मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी मिला है पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ को। एक ये वाला ध्यान बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा कि मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी किसे मिला, तो पंजाब विश्वविद्यालय को ये मिला है। ठीक है, विश्वविद्यालय के यूनिवर्सिटी के लिए क्या जाता है। फिर तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार जो एक खिलाड़ी जो हैं राजेंद्र यादव, उनको तो नहीं मिला, ठीक है, वो हमने बता दिया कंट्रोवर्सी। फिर अनीता देवी को मिला है, कर्नल सरफराज सिंह, टाका तमो, नरेंद्र यादव। देखिए नरेंद्र यादव को यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है, बट इन्हें मिला नहीं है, ठीक है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा।
फिर केवल हिरेन कक्का, सत्येंद्र सिंह, गजानंद यादव, स्वर्गीय मगन बिस्सा, इन सब लोगों को मिल चुका है तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय पुरस्कार। लास्ट एक याद रखिए, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया गया है लक्ष्य संस्थान को। कौन सा संस्थान है? लक्ष्य संस्थान को दिया गया राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार। तो ये सारा पूरा लिस्ट आप देख सकते हैं, ये इतना बड़ा ये सारा लिस्ट है, इसको थोड़ा एक सरसरी निगाह डाल लीजिएगा, थोड़ा सा पॉज करके रखिए कीजिएगा तो आपको ये सारा कुछ पढ़ सकते हैं। अब नेक्स्ट देखिए, खतरे में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सोनिया गांधी। देखिए कांग्रेस का जो है बुरा हाल चल रहा है, ठीक है, और इसी पे मैंने आपको बताया कि पूरा एडिटोरियल दिया गया है। तो जो ये बोल रही हैं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, इस पे हम बात करेंगे फ्रीडम ऑफ स्पीच क्या है, ठीक है। इनके भाषणों पर तो आप समझ ही रहे हो कि क्या क्या हो सकता है कि इनका जो भाषण ऑब्वियसली होगा मोदी पे, ठीक है, हमारे प्रधानमंत्री मोदी पे इन, इनका जो है कटाक्ष व्यंग होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग यही कह रहे हैं कि जो कांग्रेस पार्टी के पास बस एक ही इशू है, वो है पीएम मोदी। अगर राहुल गांधी को कुछ ट्वीट करना होता है तो पीएम पीएम मोदी को कुछ बड़ा भला बुरा कह देते हैं। सोनिया, अब सोनिया गांधी पहले ये काम नहीं करती थी, लेकिन अब सोनिया गांधी भी शायद राहुल गांधी से अफेक्ट हो रही हैं और सोनिया गांधी भी अब जो इनको भी कुछ बोलना या कहना होता है तो वो सिर्फ पीएम मोदी को कुछ भी बोल देते हैं, ठीक है। इनका, इनकी राजनीति का बस एक ही केंद्र रह गया है, इसलिए ही इन्हें अब लोग नापसंद करना शुरू कर दिया है, ठीक है। तो ये यहाँ पे कहा जा रहा है। तो हम यहाँ से क्या पढ़ेंगे, तो इनका भाषण रहने दीजिए, हमें क्या यहाँ से सीखना है, हमें जानना है ये सब लोग बोलता रहता है अभिव्यक्ति की आज़ादी, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये क्या है। ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है ये क्या है, इसके बारे में हम जानेंगे। तो देखिए, हमारा जो छः फंडामेंटल राइट है यानी कि मौलिक अधिकार है, उनमें से एक है right to freedom. Right to freedom में ही जो आर्टिकल 19 आता है वो है, आर्टिकल 19 है वो है फ्रीडम ऑफ स्पीच। उसी में आर्टिकल 19 में ही आता है फ्रीडम ऑफ स्पीच। बेसिकली ये हमारे संविधान में हमें अधिकार है, हमें बोलने की हमें स्वतंत्रता है, ठीक है, ये हमारा संविधान ऐसा दिया है। और ये जो आर्टिकल 19 है उसमें ये छः प्रावधान दिए गए हैं, ठीक है। पहले एक्चुअली में इसमें सात थे, लेकिन अब सिर्फ छः रह गए हैं, बिकॉज सातवां जो प्रावधान था वो राइट टू प्रॉपर्टी था, तो उसको चौवालीसवां यानी कि फोर्टी फोर्थ संविधान संशोधन 1978, चौवालीसवां अमेंडमेंट एक्ट 1978 के तहत जो राइट टू प्रॉपर्टी था उसको फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार से हटाकर उसको लीगल राइट में ला दिया गया है। अब वो 300 ए में है राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है। तो हम इन छः को देखते हैं बारी बारी से क्या है। तो आर्टिकल 19 में आ जाता है, ये हमें ग्रांट देता है छः राइट। कौन कौन सा? Right to freedom of speech and expression, हम हमें अभिव्यक्ति की आज़ादी, यही यही बात है, यही कही जा रही है, इसके तहत ही बोल रही है सोनिया गांधी, और ये हर कोई बोल देता है एक्चुअली में। और फिर है right to assemble peacefully and without arms, हमें ये आज़ादी है कहीं पे भी इकट्ठा हो सकते हैं हम, लेकिन शर्त है कि आप कोई हथियार के साथ नहीं आएंगे, आप किसी गन या तोप के साथ कहीं पे इकट्ठा नहीं होंगे। हाँ, आप बहुत ही शांतिपूर्वक तरीके से कहीं भी इकट्ठा होने का आपको अधिकार है, आप हो सकते हैं। फिर है राइट टू फॉर्म एसोसिएशंस और यूनियंस और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़। हाँ, आप अपना जो है संगठन बना सकते हैं, कोई अपना यूनियन बना सकते हैं, अपना कोऑपरेटिव सोसाइटी बना सकते हैं, ये आपका अधिकार है, ठीक है, ये हम हमें तीसरा बोलता है। फिर है right to move freely through the territory of India, और भारत के किसी भी भाग में, किसी भी पार्ट में आप फ्रीली जा सकते हैं, आपको कोई रोक टोक नहीं है, ये भी हमें आज़ादी देता है आर्टिकल 19, ठीक है। तो आपको याद होगा कि महाराष्ट्र सरकार जो है बिहारियों को हर बार भगा देती है, हटा वहाँ से हटा देती है। ये किसका वायलेशन कर रही है? तो हमें राइट टू फ्रीडम में जो आर्ट, आर्टिकल 19 है उसका वायलेशन महाराष्ट्र सरकार हर बार करती है, ठीक है। फिर है अगला, right to reside and settle in any part of the territory of India. Reside दो वर्ड आया यहाँ पे आया, रिसाइड एंड सेटल। इसके तहत हमें कहीं भी जाने का और वहाँ रहने का आज़ादी है, ठीक है। और सेटल यानी कहीं भी हमें ज़मीन खरीद के रहने का भी आज़ादी है कि वहाँ पर हम, वहाँ पर हमने घर खरीद लिया और वहीं पे हम परमानेंटली सेटल हो गए। ये भारत के किसी भी पार्ट में होने की आज़ादी है। इससे पहले क्या था कि जम्मू एंड कश्मीर में नहीं था इस तरह की आज़ादी, लेकिन अब 370 और 35 ए के हटने के बाद जो है जम्मू कश्मीर में भी हो गई है, लेकिन परमानेंट वहाँ पर रेसिडेंसी पाने के लिए आपको जम्मू एंड कश्मीर में अभी भी 15 साल वहाँ पर रहना होगा, तभी आपको रेसिडेंसी वहाँ की मिलेगी। लेकिन बाकी पूरे देश में आप कहीं भी जाइए, आपको आप तुरंत वहाँ पे घर खरीद के वहाँ पे रहना स्टार्ट कर सकते हो, ये आपका आज़ादी है।
और ये आर्टिकल 19 आपको ये अधिकार दे रहा है, ये समझ गए। फिर है right to practice any profession और to carry on any occupation, trade और बिजनेस। आप पूरे भारत में कोई भी अपना बिजनेस कर सकते हैं, कोई भी काम कर, कर सकते हैं, कोई भी व्यापार कर सकते हैं, कोई, कोई भी अपना पेशा अपना सकते हैं, ये आपकी आज़ादी है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं और बाकी तो हमने ये बता दिया है। फिर देखिए, These six rights are protected against only state action, not private individuals. ये सिर्फ अगर स्टेट इससे कोई प्रॉब्लम आपको खड़ा करता है तभी इसकी आज़ादी है, किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट में ये आज़ादी आपको नहीं है, ठीक है। Moreover these rights are available only to citizens and shareholders of company but not to foreigners और लीगल पर्सन्स लाइक कंपनीज और कॉरपोरेशन। तो ये जो पूरा आर्टिकल है, आर्टिकल 19, ये आर्टिकल आपसे ये भी exam में पूछ सकता है कि कौन-कौन सा जो राइट है वो, तो ये फॉरेनर्स को ये आर्टिकल में ये राइट नहीं दिया जाता है, यानी कि जो विदेशी लोग हैं उन्हें यहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच या एक्सप्रेशन नहीं दिया जाएगा, वो यहाँ पे इकट्ठा नहीं कर सकते हैं अपना चीज़, ठीक है। तो फॉरेनर्स को ये आज़ादी यहाँ पे नहीं है, उनके लिए ये रेस्ट्रिक्शन है यहाँ पे, ठीक है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो बताइए कि कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो फॉरेनर को भी देता है आज़ादी, तो वो है राइट टू इक्वालिटी, ठीक है। राइट टू इक्वालिटी ये जो है फोर्टीन टू अट्ठारह से चौदह से अठारह तक जो आर्टिकल है ये फॉरेनर्स के लिए भी है, ठीक है। तो ये ध्यान आपको रखना है यहाँ से। तो हमें यही यहाँ पे जानना था जो है speech and expression freedom of. चलिए नेक्स्ट आर्टिकल है हमारा, स्वीडन में हिंसा पंद्रह हिरासत में। देखिए स्वीडन जैसी कंट्री में अगर हिंसा हो रही है, काफ़ी राइट्स फैल रहा है, तो हमें ये चिंता का विषय होता है, क्योंकि आप देखे होंगे बहुत सारी जो रैंकिंग निकलती है पूरी ऑल ओवर द वर्ल्ड, उसमें स्वीडन, नॉर्वे, इन्हीं सारे देशों का तो रहता है टॉप रैंक में। स्विट्जरलैंड, स्वीडन, नॉर्वे, ये सब जो देश होते हैं ये टॉप रैंक में रहते हैं। टॉप रैंक में रहते हैं यानी कि बहुत ही अच्छा करते हैं, बहुत ही अच्छा इन लोगों का सोसाइटीज़ है, ठीक है। अगर यहाँ इस तरह के देश में भी अगर हिंसा फैल रही है तो ये सोच की विषय बिल्कुल ही है। ये एक्चुअली में हुआ क्या है देखिए, और ये स्वीडन के माल्मो शहर में हुआ है। कहाँ पे? माल्मो शहर में। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ स्वीडन है कहाँ पे। इस मैप को देखिए आप, इस मैप को आप देख पा रहे हो तो ये है भारत, हम लोग यहाँ पे हैं, ठीक है। अब भारत का नॉर्थ वेस्ट साइड में आप जैसे ही जाओगे, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट साइड में यहाँ से ऐसे जाओगे जैसे ही आप, यहाँ आपको मिलेगा Sweden, Scandinavian country, Sweden, Finland, Norway और यहीं पे है जर्मनी। यहाँ पे देखिए ये है जर्मनी। तो ये है स्वीडन, यहाँ तक ये स्वीडन है, ये आप देख सकते हो, और ये यहाँ तक ये जर्मनी है, ठीक है। तो ये आप दे, देख पा रहे होगे। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या हुआ है कि जर्मनी का, जर्मनी का एक पार्टी है, यानी कि जो डेनिश पार्टी है जिसका नाम है स्ट्राम कुर्स। क्या नाम है? स्ट्राम कुर्स, जिसका इंग्लिश मीनिंग होता है हार्ड लाइन, ठीक है। तो ये जो पार्टी है स्ट्राम कुर्स, और इसके जो लीडर हैं यानी नेता हैं कौन? रासमस पालुदान। के जो नेता हैं रासमस पालुदान, ये खुद का जो है वो छवि यानी कि खुद के पार्टी को हाईलाइट करना चाहते हैं, क्योंकि ये पार्टी एक्चुअली में है जर्मनी में, लेकिन इस पार्टी के कारण जो हिंसा हुई है वो स्वीडन में हुई है। और स्वीडन में यहाँ पे है, स्वीडन के जो साउथ में है एक शहर जिसका नाम है, आ, क्या नाम था, अरे हाँ माल्मो, माल्मो नाम था, मैं माली इसको एक्चुअली मेरे माइंड में आ रहा था। तो यहाँ पे जो शहर है उसका नाम है माल्मो। तो ये जो नेता थे यहाँ के, जर्मनी वाले जो नेता थे जिनका नाम है रासमस पलुदान, इन्होंने सोचा कि ये जाकर यहाँ पे यानी कि माल्मो में कुछ भाषण देते हैं, भाषण वो अपना स्पीच वहाँ पर देते हैं। एक्चुअली में ये जो पार्टी है, ये जो नेता हैं यानी कि रासमस पलुदान, वो एंटी मुस्लिम है, ठीक है। तो लोग जानता है कि ये एंटी मुस्लिम है, इस तरह का चीज़ें फैला सकता है। तो जो वहाँ की जो पुलिस है, स्वीडन की पुलिस, वो इनको स्वीडन में एंटर करने नहीं देती है। अब स्वीडन में जब एंटर नहीं करने देती है तो इसके जो इस पार्टी के जो समर्थक थे स्ट्राम कुर्स के, यानी कि रासमुस पलुदान के जो समर्थक थे स्वीडन में, उन्होंने क्या किया कि कुरान, कुरान जो कि मुस्लिम, मुस्लिम का जो है इस्लामिक का जो है ये पवित्र ग्रंथ है, इसका पेज जो है कुछ एक दो पेज फाड़ दिया, फाड़ के फेंक दिया, ठीक है। इसके कारण अब क्या हुआ कि यहाँ पे मुस्लिम लोग जो हैं, क्योंकि मुस्लिम लोगों का भी काफ़ी यहाँ पे स्वीडन में आज के टाइम में मुस्लिम लोगों की जनसंख्या काफ़ी बढ़ गई है, तो वो लोग भी वो क्या करते हैं कि वहाँ पे रोड पे आ जाते हैं, अचानक से कुछ सारा कुछ इधर उधर तोड़ फाड़ सब कुछ शुरू हो जाता है चारों तरफ, फिर, फिर वही राइट्स वहाँ पे फैल जाते हैं और आपको बहुत ही खतरनाक दृश्य वहाँ पे देखने को मिलता है। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो कैसे जल रहा है पूरा, ये देखो यहाँ पे ये सीन, पूरा गाड़ियाँ वगैरह सब कुछ जला दी जाती है, ठीक है। तो ये मुद्दा यहाँ पे होता है, इसके कारण ये यहाँ पे हिंसा हो रही है, रायट छिड़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ गए स्वीडन कहाँ पे है, और स्वीडन के पास है जर्मनी, और ये बेसिकली जर्मनी के नेता थे और ये स्वीडन में ऐसा करना चाह रहे थे। नेक्स्ट आर्टिकल देखिए और लास्ट आज का आर्टिकल है, अब असहाय रोगियों को मदद मिलेगी। देखिए सोनू सूद जो हैं एक्टर जो हैं वो काफ़ी एक अच्छा कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं लोगों को। अब इन्होंने पहले अब हर तरह से हर फील्ड में ये मदद करने को रेडी हो चुके हैं। पहले आपने देखा सारे प्रवासियों को इन्होंने भेजा, फिर उसके बाद इन्होंने प्रवासियों को, बहुत सारे प्रवासियों को इन्होंने काम भी दिया है, फिर बहुत सारे कुछ को इलाज भी करा रहे हैं। तो उसी में एक ये भी सामने आया कि अब जो रोगी हैं उनका भी इलाज ये कराएंगे जो नहीं अपना इलाज करा पा रहे हैं। जैसे किसके साथ इन्होंने हैंड्स मिलाया, hands of God to stop the pain join the chain, इनका एक अभियान शुरू हुआ है, उसको आपको याद रखना है कि इन्होंने एक अभियान शुरू किया है। ये है नाम hands of God, hands of God ये नाम हो गया। फिर यहाँ पे ये करके to the to stop to stop the pain to join the chain, ठीक है। तो इस तरह का याद रखिएगा, इस तरह का इनका एक अभियान है। इतना आप याद रखिएगा कि हैंड्स ऑफ गॉड से नाम के सोनू सूद ने ये अभियान शुरू किया है, तो ये चीज़ें आपको वो हो जाएगी। तो यही था आज का जो है dainikjagran newspaper analysis, यानी कि 30 अगस्त का Dainik Jagran newspaper analysis. Thank you for watching bihar civil gyan. हम मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, टिल देन, जय हिंद।